नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. चुनाव से पहले और चुनाव के बाद राजनीतिक पार्टियों में, राजनीतिक व्यक्तियों में भगदड़ जैसी स्थिति होती है। उत्तराखंड में भी इस समय भगदड़ जैसी स्थिति होती हुई नजर आ रही है। कोई कांग्रेस छोड़ रहा है, कोई आम आदमी पार्टी छोड़ रहा है। अब ताजा खबर ये आई है कि आम आदमी पार्टी के चेहरा खास तौर पर चुनाव में रहे कर्नल अजय कोठियाल ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। आम आदमी पार्टी ने कर्नल अजय कोठियाल के नाम पर उत्तराखंड में चुनाव लड़ा था। कर्नल अजय कोठियाल मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार थे आम आदमी की तरफ से, लेकिन गंगोत्री विधानसभा से चुनाव लड़ रहे कर्नल अजय कोठियाल की जब जमानत जब्त हो गई थी तो ही अंदाजा लग गया था कि कर्नल कोठियाल के दिन अब आम आदमी पार्टी में गिने चुने ही बचे हुए हैं। और चुनाव परिणाम के कुछ हफ्तों बाद ही आम आदमी पार्टी ने अपने प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान किया। जिस वक्त दीपक बाली को आम आदमी ने अपना प्रदेश अध्यक्ष बनाया था, उस कार्यक्रम से कर्नल अजय कोठियाल ने दूरी बनाई थी। तभी अंदाजा हो गया था कि कर्नल अजय कोठियाल और आम आदमी पार्टी के बीच सब कुछ ठीक-ठाक नहीं चल रहा है। कर्नल अजय कोठियाल ने अपना इस्तीफा अरविंद केजरीवाल, जो आम आदमी पार्टी के प्रमुख हैं या संयोजक हैं, उनको भेज दिया है। अब यहां पर यह बात बड़ी स्पष्ट होती है कि आम आदमी पार्टी भविष्य में क्या करेगी। आम आदमी पार्टी ने पहले ही दीपक बाली को प्रदेश अध्यक्ष बनाया और जोत सिंह बिष्ट को भी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी कुछ दिन पहले ही दी थी। जोत सिंह बिष्ट 40-45 साल तक कांग्रेस की सेवा में थे और उसके बाद अब वो आम आदमी पार्टी से जुड़ गए। सुनिए कर्नल अजय कोठियाल के इस्तीफे के बाद किस तरीके से राजनीतिक दलों की प्रतिक्रियाएं आई हैं।
कर्नल कोटियाल पार्टी के वरिष्ठतम नेताओं में से एक थे। आज उन्होंने अचानक आम आदमी पार्टी से इस्तीफा देकर के जो फैसला लिया, वो फैसला उनका निजी कारणों से हो सकता है, क्योंकि उन्होंने अपने इस्तीफे में ऐसा कुछ उल्लेख नहीं किया जिससे लगता है कि उनके किसी से किसी प्रकार के मतभेद थे। उनके चेहरे पर पार्टी ने चुनाव लड़ा और चुनाव में हार जीत होती है, जीत होती तो उस जिम्मेदारी के साथ आम आदमी पार्टी काम करती। चुनाव में हार हुई, उस हार के बाद हम कोशिश कर रहे हैं कि पार्टी पुनः खड़ी हो।
जैसा कि काफी समय से कयास लगाए जा रहे थे, आज आम आदमी पार्टी के उत्तराखंड में मुख्यमंत्री चेहरा और कमांडर कर्नल कोठियाल ने पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया है और ऐसे में सभी कयासों को उन्होंने विराम लगाया है। ये बात हम पहले दिन से कहते आ रहे थे कि फौज और राजनीति बिल्कुल अलग अलग क्षेत्र हैं। कर्नल कोठियाल एक अच्छे अधिकारी के रूप में सेना के जाने जाते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप राजनीति में भी आपका वैसे ही सिक्का चले। कहीं ना कहीं इस विधानसभा चुनाव से एक बात तो साफ हो गई कि आम आदमी पार्टी और कर्नल कोठियाल बिल्कुल गलत साबित हुए उत्तराखंड की जनता की नब्ज को पहचानने में।
वैसे कर्नल अजय कोठियाल पहले व्यक्ति नहीं हैं जिन्होंने चुनाव से पहले या चुनाव के बाद आम आदमी पार्टी से इस्तीफा दिया है। चुनाव शुरू होते ही आम आदमी पार्टी से इस्तीफों का दौर शुरू हो गया था। रविंद्र जुगरान ने भी आम आदमी पार्टी छोड़ दी थी और बीजेपी की तरफ वो आ गए थे। रविंद्र जुगरान आंदोलनकारी हैं, बीजेपी में लंबे समय से थे, लेकिन जब आम आदमी पार्टी में उन्होंने ज्वाइनिंग की थी तो अंदाजा लगाया जा रहा था कि आम आदमी पार्टी जबरदस्त तरीके से धरने प्रदर्शन कर बीजेपी को बैकफुट पर लाने की कोशिश करेगी, लेकिन रविंद्र जुगरान के हाथ पैर भी बांधने की कोशिश आम आदमी पार्टी ने की थी, बौद्धिक रूप से भी बांधने की कोशिश की थी। उसके बाद रविंद्र जुगरान ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। उसके बाद कई फौजी या रिटायर्ड फौजी अधिकारी जो आम आदमी पार्टी के साथ जुड़े थे, उनके भी लगातार इस्तीफे होते रहे। चुनाव परिणाम आने के बाद अब दीपक बाली को पहले तो अध्यक्ष बनाया गया और अब कर्नल अजय कोठियाल का इस्तीफा हो गया है। वैसे आम आदमी पार्टी में लंबे समय तक अनूप नौटियाल भी रहे थे, लेकिन अनूप नौटियाल ने भी आम आदमी पार्टी की कार्यप्रणाली को देखते हुए किनारा करना ही बेहतर समझा था। इस समय अनूप नौटियाल सामाजिक संस्था चला रहे हैं और देहरादून या कहें कि पूरे उत्तराखंड में बेहद सक्रिय हैं। अब यहां पर एक बड़ा सवाल यह होता है कि कर्नल अजय कोठियाल भविष्य में क्या करने जा colonel Ajay Kothiyal colonel Ajay Kothiyal BJP और कांग्रेस का दरवाजा तो पहले ही खटखटा चुके हैं। वहां पर तवज्जो न मिलने के कारण ही आम आदमी पार्टी की तरफ कर्नल अजय कोठियाल बढ़े थे, लेकिन यहां भी वो अब हाशिए पर चले गए थे, इसलिए उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया है। वैसे कर्नल अजय कोठियाल बीजेपी और कांग्रेस के भीतर अगर एक कार्यकर्ता बनकर रहते या विधायक बनने की इच्छा से पहुंचे होते तो शायद पार्टी में एडजस्ट हो जाते, लेकिन अब आम आदमी पार्टी से भी किनारे हो चले कर्नल कोठियाल। भविष्य में क्या करेंगे ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। वैसे कई लोग ये कहते हैं कि अगर कर्नल अजय कोठियाल कांग्रेस या बीजेपी के भीतर सामान्य कार्यकर्ता की हैसियत से काम करते और विधायक बनने की ही लालसा रखते तो पार्टी में एडजस्ट हो सकते थे, लेकिन वो शीर्ष पद की उम्मीद में किसी भी पार्टी में जाने की कोशिश करते हैं और शायद यही वजह है कि वो फिट नहीं हो पाते। आम आदमी पार्टी ने उनको यह जिम्मेदारी दी थी, मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार बनाया था, लेकिन जिस तरीके से कर्नल की जमानत जब्त हुई है उसके बाद उनकी राजनीतिक हैसियत उत्तरकाशी में तो कम से कम सबको पता चल ही गई है। अब ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में कर्नल कोठियाल किस दिशा में आगे बढ़ते हैं। क्या वो राजनीतिक रूप से रविंद्र जुगरान की तरह एक्टिव रहते हैं या सामाजिक कार्यों की तरह अनूप नौटियाल की तरह आगे बढ़ते हैं। ये देखना बहुत दिलचस्प होगा कि कर्नल कोठियाल क्या फैसला करते हैं। वैसे आम आदमी पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष भूपेश उपाध्याय ने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, यानी कि अब आने वाले समय में आम आदमी पार्टी को नए-नए कार्यकर्ताओं की, नए-नए पदाधिकारियों की आवश्यकता होने जा रही है। और जाहिर सी बात है, अगला चुनाव उत्तराखंड में स्थानीय निकाय का है। दीपक बाली को भी इसी उम्मीद में प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है कि मैदानी क्षेत्रों में वो पार्टी को मजबूत कर सकें। जोत सिंह बिष्ट को भी देहरादून और आसपास के क्षेत्रों में सक्रियता बढ़ाने के उम्मीदों के साथ पार्टी में लाया गया है। देखना होगा कि जो इस्तीफे हो रहे हैं उनकी भरपाई आम आदमी पार्टी कैसे करती है, स्थानीय निकाय चुनाव में पार्टी का परफॉर्मेंस कैसा रहने वाला है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण होगा।